देश भर के अंदर कहीं पर भी चुनाव हो, किसी भी BJP के कार्यकर्ता से, नेता से, मंत्री से, विधायक से, सांसद से, किसी से पूछ लीजिए और सिर्फ एक सवाल पूछिए। सवाल ये कि आपकी जीत का सबसे बड़ा फैक्टर क्या है? क्या सबसे बड़ी वजह ऐसी है जिससे आपको लगता है कि आपकी जीत हो सकती है? हर कोई ये कहेगा, BJP के अंदर हर कोई नीचे से लेकर के ऊपर तक, जिस किसी से आप सवाल पूछेंगे, हर कोई इस बात को कहेगा कि हमारे पास में नरेंद्र मोदी का चेहरा है। हर कोई इस बात को बताता है। लेकिन एक बड़ी चौंकाने वाली खबर BJP के खेमे से आती है। BJP के खेमे से एक बड़ी चौंकाने वाली खबर आई और खबर ये कि BJP ने एमपी के अंदर, एमपी के अंदर जहाँ पर उनकी सरकार है, हालाँकि कांग्रेस की थी पहले, एमपी के अंदर उनतालीस सीटों की और छत्तीसगढ़ के अंदर 21 सीटों की घोषणा कर दी है। यह पहली बार हुआ है कि BJP इस तरह से चुनाव के अंदर तीन साढ़े तीन महीने जब बाकी हैं उससे पहले ही अपनी टिकटों की घोषणा कर रही है। अब इस बात को जांचा परखा जाना चाहिए कि आखिरकार ऐसी क्या वजह हुई है कि BJP को इतनी जल्दी टिकटों की घोषणा करनी पड़ रही है। इसकी कई सारी वजह है मेरे पास में और एक एक करके मैं आपको सारी वो वजह बताऊँगा और उन पर बात करेंगे और इससे किसको फायदा है, किसको नुकसान है, क्या प्लस माइनस है, उन सब पर बात करेंगे। सबसे पहला, सबसे बड़ी वजह जो मुझे समझ में आ रही है इस फैसले के पीछे, वो ये है कि BJP को ये मैसेज ऊपर तक पहुँच गया है कि मोदी का चेहरा नहीं चलेगा, मोदी चेहरा जो है वो नहीं चलेगा। ये बात जो है वो ऊपर तक पहुँच गई है कि मोदी का चेहरा वो नहीं चलेगा। ये मैसेज क्या है और इसके पीछे वजह क्या है, इस बात को समझिए कि मोदी का चेहरा किस बात को लेकर के कहा जा रहा है कि मोदी का चेहरा नहीं चलेगा। देखिए 2018 में क्या हुआ था, वहाँ से शुरुआत करते हैं, फिर मैं अभी के चुनाव पर लेकर के आता हूँ। 2018 में यह हुआ था कि ये पाँच स्टेट अभी जिनमें चुनाव होने हैं, इनमें से राजस्थान, मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़, जहाँ पर BJP की सरकारें थी, वहाँ से हटा करके BJP को कांग्रेस की सरकारें बनी। और मध्य प्रदेश और राजस्थान में तो एक लंबे पीरियड के लिए BJP की सरकार रही, पंद्रह-पंद्रह साल की लंबी सरकारें, मजबूत सरकारें उखाड़ फेंकी। हालाँकि मध्य प्रदेश में फिर पलट, पलटी मार करके दोबारा सरकार बना ली। लेकिन BJP को अब यह मैसेज जा रहा है कि 2018 में भी हमारी जो मजबूत सरकारें थी उसको उखाड़ दिया, और उसके बाद में जो है हमारी तीनों सीटें यहाँ से चली गई। एक चीज अलग रही कि लोकसभा के अंदर उसके बाद में 2019 में फिर से BJP ने राजस्थान, मध्य प्रदेश और छत्तीसगढ़ के अंदर सफाया करके अपनी जो है वो सारी तकरीबन सीटें निकाली। लेकिन उसमें बहुत सारे फैक्टर हैं, पुलवामा का फैक्टर रहा, बालाकोट एयर स्ट्राइक का फैक्टर रहा, इनको कोई दरकिनार नहीं कर सकता है। लेकिन अब जो है BJP को यह साफ तौर पर लग रहा है कि मोदी के चेहरे पर चुनाव नहीं लड़ सकते, विधानसभा का चुनाव जीत नहीं सकते हैं। 2018 की एक वजह मैंने आपको बताई, दूसरी वजह मोदी के चेहरे के बारे में ही मैं आपको बता रहा हूं। चाहे हिमाचल प्रदेश का चुनाव हो, चाहे कर्नाटक का चुनाव हो, BJP जो हारी है वो BJP वहां पर जो स्थानीय क्षत्रप नेता थे उनको जो है वो तवज्जो नहीं दी गई, उनको मजबूत नहीं किया गया और इसलिए एक बड़ी वजह रही कि BJP को वहां पर हार का सामना करना पड़ा। और मोदी का चेहरा जो है नहीं चल रहा है, मोदी का चेहरा काम नहीं कर रहा है, इसके पीछे की एक वजह मैं आपको और बता देता हूं। ये पहली बार ऐसा हुआ है कि BJP ने जो है वो अपने ये यहां पर रणनीति को बदला है, ये पहली बार ऐसा हुआ है। तो इसके पीछे वजह क्या है? दरअसल इससे पहले BJP को यह लगता था कि हम जो है वो नरेंद्र मोदी के चेहरे के नाम पर वोट चुनाव में जाएंगे और चुनाव में लोगों से वोट मांगेंगे और लोगों को पता तक नहीं चलेगा कि किसके नाम पर जो है वो वोट हो रहा है। गुजरात में आप चले जाइए, लोगों को सीएम तक का नहीं पता था कि सीएम कौन है। मुख्यमंत्री के चेहरे को जो है, मुख्यमंत्री का नाम वो भाजपा के नेता कार्यकर्ता नहीं बता पाते थे कि भाजपा का नेता मुख्यमंत्री कौन है। मैं गुजरात की बात कर रहा हूं, गुजरात का उदाहरण आपको दे रहा हूं। तो भाजपा की रणनीति यह रही कि मोदी के चेहरे पर जाएंगे और मोदी के चेहरे पर आपको वोट मिल जाएंगे। और आखिरी समय तक BJP टिकटें बांटती रहती थी। और आखिरी समय का मतलब यह कि जब चुनाव आयोग के अनुसार आप जो है वो नॉमिनेशन करके उसको वापस लेने तक की जो आपकी समय सीमा रहती है, वहां तक फेरबदल होता रहता था। लेकिन BJP ने इस बार मध्य प्रदेश में उनतालीस सीटें और 21 सीटें छत्तीसगढ़ के अंदर करीब करीब 20-20 परसेंट सीटें जो दे दी हैं, बांट दी हैं साढ़े तीन महीने पहले। इसका मतलब यह है कि BJP को अब यह साफ तौर पर पता चल गया है कि मोदी के चेहरे पर वोट नहीं मिलेगा। जो स्थानीय विधायक उम्मीदवार हैं उनको टिकट दीजिए, उनको कहिए कि वो तीन महीने तक लोगों के बीच में रहें, हाथ पैर जोड़ें, उनको मनाएं, अपने लिए जो है वो चुनाव का माहौल बनाएं और फिर उस पर वोट मांगे। मोदी के चेहरे के नाम पर अगर आप बैठे रहोगे तो कुछ नहीं होने वाला है, फिर पार्टी जो है गर्त में ही जाएगी। तो एक बड़ी वजह कि मोदी का चेहरा चल नहीं रहा है, यह बड़ी वजह। दूसरी जो बड़ी वजह है उसको सुनिए।
दूसरी बड़ी वजह है बगावत। बगावत जो है वो BJP को सबसे ज्यादा परेशान कर रही है और बगावत की वजह से BJP बहुत परेशान है कि ये बगावत से कैसे पार पाया जाए। बगावत का कहेंगे आप कोई बड़ा उदाहरण बताइए, बड़ा उदाहरण बताता हूं, बहुत बड़ा उदाहरण। बगावत के नाम पर आपको याद है, चाहे हिमाचल प्रदेश हो चाहे जो है वो कर्नाटक हो, दोनों स्टेट ऐसे रहे जहां पर टिकटों को लेकर के, टिकटों के बंटवारे को लेकर के इतनी बगावत हुई, इतनी बगावत हुई, इतनी बगावत हुई कि खुद नरेंद्र मोदी को फोन करने पड़े। आपको याद है ना, हिमाचल के अंदर जो है वो फोन किया और हिमाचल में जो है वो वहां पर BJP के कद्दावर नेता, उन्होंने जो है वो साफ तौर पर मना कर दिया कि मोदी जी अब तो आपने देर कर दी। इसी तरह से कर्नाटक के अंदर भी BJP के मंत्री वो उन, उन्होंने जो एक तरह से साइडलाइन ले ली थी, अपने आप को संन्यास ले लिया था, वहां पर जो है उनके बेटे को टिकट दिया गया, लेकिन उसके बावजूद मोदी ने फोन किया और वो फोन बाकायदा मीडिया के अंदर चलवाए गए। कहा गया कि देखिए मोदी जी फोन कर रहे हैं। तो वो नौबत जो है वो हर चुनाव में आने लग गई है। अब टिकटों के बंटवारे को लेकर के इस तरह की जो है वो माथापच्ची होती है, इस तरह से बवाल मचता है कि मोदी तक को फोन कर करके एक एक सीट के ऊपर जो है वो लोगों को मनाना पड़ता है। और वो चीजें जो है वो जब वो फोन करने वाली बात जब सामने आती, खबरें सामने आती है, तो फिर माहौल बड़ा डिस्टर्ब हो जाता है, खराब हो जाता है। और इसीलिए उस चीज को, उस चीज को जो है दरकिनार करने के लिए पहले ही ये करो कि तीन महीने, दो महीने, एक महीने पहले टिकटों की घोषणा कर दो, ताकि किसी को मनाना पड़े तो इस बीच में दिल्ली बुला करके, किसी को दिल्ली से वहां पर भेज करके जो भी बबूले उठते हैं उन बबूलों को जो है वो शांत करवा दिया जाए। जो बुलबुले उठते हैं उन बुलबुलों को शांत करवा दिया जाए। तो ये एक बड़ी वजह कि बगावत ना हो, इसलिए BJP ने यह किया है। तीसरी जो बड़ी वजह है, तीसरी बड़ी वजह है कि BJP जो है वो एजेंडा सेट कर रही है। तीसरी बड़ी वजह कि BJP एक एजेंडा सेट कर रही है, और एजेंडा क्या है, एजेंडा क्या है उस बात को समझिए। एजेंडा यह है कि अभी तक चाहे जो है वो यहां पर, यहां पर जो है वो चाहे बात हो छत्तीसगढ़ की और चाहे बात हो मध्य प्रदेश की, इन दोनों राज्यों में जितने भी अभी सर्वे आते थे यही बताते थे कि कांग्रेस की सरकार बन रही है। और खास करके छत्तीसगढ़ के अंदर तो इतनी खराब हालत कि भूपेश बघेल के सामने, भूपेश बघेल के सामने रमन सिंह के अलावा BJP का कोई दूसरा नेता दिखाई नहीं देता है। तो जो एक माहौल बन रहा था, तमाम सर्वे आ रहे थे, उसको काउंटर करने के लिए BJP ये कह रही है कि देखिए हम जीत रहे हैं और इसलिए हमने टिकटों की घोषणा पहले से कर दी है।
ये जो है वो दिखाने के लिए, बताने के लिए, अपने कार्यकर्ताओं को, प्रवक्ताओं को जो है वो मसाला देने के लिए कि एजेंडा ये सेट कीजिए कि जीत हम रहे हैं, हमारा होमवर्क जो है वो ज़्यादा मजबूत है, इसीलिए पहले टिकटों की घोषणा हम लोग कर रहे हैं। तो जो सर्वे आए उसके काउंटर में माहौल बनाने के लिए जो है वो हम लोग जो है वो यहां पर टिकटों की घोषणा पहले कर रहे हैं। अब इसके बाद में चौथा जो बड़ा पॉइंट है, चौथा जो बड़ा पॉइंट है वो इसमें आप और लीजिए। चौथा बड़ा पॉइंट है वो सरप्राइज पॉइंट है। सरप्राइज जो है वो यहां पर दे रहे हैं और सरप्राइज किसको दिया गया है? सरप्राइज जो है वो दिया है कांग्रेस को। कांग्रेस को जो है एक झटका दिया है और कांग्रेस को झटका ये कि कांग्रेस जो है वो अभी तक जो है वो अपने पांच वादों में चल रही थी। कांग्रेस जो है वो ये घोषणा कर रही थी कि अगर हमारी मध्य प्रदेश में सरकार आती है तो हम महिलाओं को पंद्रह सौ रुपये देंगे, सिलेंडर पाँच सौ रुपये में देंगे, बिजली की सौ यूनिट आपको फ्री करके देंगे, किसानों का कर्जा माफ करके देंगे और उसके साथ साथ उसके साथ साथ जो ओपीएस का मुद्दा था, जो हिमाचल में सबसे बड़ा मुद्दा बना, पुरानी पेंशन स्कीम, उसको लागू करेंगे। कांग्रेस की जो ये पांच गारंटी थी, सौ यूनिट बिजली, कर्ज माफी किसानों की और उसके साथ महिलाओं को पंद्रह सौ रुपए, पांच सौ रुपए में सिलेंडर और ओपीएस का मुद्दा, ये जो पांच गारंटी है कांग्रेस की, ये कांग्रेस जो है वो अपनी गारंटियां दिखाने में जो है वो लगी हुई है। तो BJP ने उसको एक सरप्राइज देते हुए, एक सरप्राइज देते हुए टिकटों की घोषणा कर दी और लगा कि BJP कांग्रेस का जो ध्यान है उसको भटकाया जाए। कांग्रेस जो एक लगी हुई है कि स्कीम पर स्कीम निकालो, कुछ जो है वो लोगों को बात बना करके दिखाओ, तो कांग्रेस के ऊपर भी अब प्रेशर आ जाएगा कि कांग्रेस भी टिकटों की घोषणा करे। और कांग्रेस का ध्यान वहां पर जो है लोकल लीडरशिप का ध्यान वो इन योजनाओं को जो है वो लोगों तक पहुंचाने में या और चीज़ों को जो है फैलाने में उससे ज़्यादा जो ध्यान है वो उलझ जाए किसके अंदर, वो उलझ जाए इसके अंदर कि आप टिकटों की घोषणा करिए। और टिकटों की घोषणा होगी तो फिर जाहिर सी बात है कोई नाराज, कोई मनेगा, कोई ये होगा, कोई वो होगा, हालांकि वो दोनों तरफा होता है। लेकिन एक जो है वो जो लय में कांग्रेस चल रही थी उसको बिगाड़ने के लिए वहां पर भी पानी में पत्थर मारा गया है। अब उसकी तरंग कहां तक जाएंगी वो अब देखने वाली बात होगी। और BJP को लगता है कि इसी तरह से हम 20-20 परसेंट सीटों की जो घोषणा है वो जो है वो हम समय के साथ साथ धीरे धीरे करते चले जाएं। अब इसमें एक बड़ा फैक्टर और है, वो और मैं आपको बताता हूं। एक बड़ा फैक्टर और है, और ये बड़ा फैक्टर और क्या है इसको समझिए जरा। ये जो टिकटों की जो घोषणा BJP ने यहां पर की है, उनतालीस सीटों की जो घोषणा की है, ये उनतालीस सीट वो सीट है जो 2018 के अंदर BJP हार गई थी।
BJP ये सारी सीट हार गई थी। ये उनतालीस की उनतालीस सीट जो BJP हार गई थी और इन उनतालीस सीटों में जो है BJP ने इस बार जो सीटें दी हैं, एससी को दी हैं, इसमें से उनतालीस में से एससी सीटें जो दी हैं वो आठ सीटें दी हैं और एसटी को दी हैं वो तेरह सीटें दी हैं। तो आदिवासी जो एक बड़ा फैक्टर रहेगा, आदिवासी वोट एक बड़ा फैक्टर रहेगा। राहुल गांधी आदिवासी को लेकर के मूल निवासी बता रहे हैं कि वो आप वनवासी नहीं हो, आप मूल निवासी हो। तो उस राजनीति को भी क्रैक करने के लिए, क्योंकि राहुल ने उनकी सदस्यता आने के बाद में जो सबसे पहले सबसे बड़ी बैठक, सबसे बड़ी रैली की, पहली रैली वो आदिवासियों के बीच में की। संसद में बोले, संसद में बोलने के तुरंत बाद राजस्थान के अंदर गए। राजस्थान में बहुत भारी भीड़ थी और राजस्थान में जो है वो पहुंच करके राहुल गांधी ने जो है वो आदिवासियों के बीच में पहली रैली को संबोधित किया। तो BJP को यह लग रहा है कि हम ये वो सीटें जो 2018 के अंदर हम बिल्कुल हार गए थे, उन सीटों के ऊपर फोकस किया जाए और उन सीटों में इस बार जो है वो एससी और एसटी इनको खास जो है वो तवज्जो दी गई है। और खास तवज्जो इसीलिए क्योंकि जो वोट बैंक कभी कांग्रेस का कट्टर वोट बैंक रहा, जिसमें दलित, पिछड़ा, आदिवासी, माइनॉरिटी, ये सारा जो वोट बैंक रहा, कांग्रेस का मजबूत वोट बैंक रहा, उसमें सेंधमारी जो है वो की जाए और उसमें जो है वो कुछ ऐसे चेहरे को उतारा जाए जो चेहरे जो हैं BJP के लिए आने वाले समय में माहौल बना सकें। अगर छत्तीसगढ़ की बात करें तो छत्तीसगढ़ के अंदर जो है कांग्रेस ने बड़े चेहरों के सामने अपने चेहरे उतारे हैं। रमन सिंह के सामने जो है उन्हीं के भतीजे को टिकट दे दिया है। एक जो है बड़ा आरोप यह भी लगाया रमन सिंह की तरफ से उन्होंने लगाया गया कि BJP वैसे तो बात करती कि परिवारवाद के खिलाफ हम राजनीति करेंगे, लेकिन चाचा के भतीजे को टिकट दे दिया। तो ये चाचा भतीजा को जो है वो राजनीति में लेकर के आ रहे, तो उनका परिवारवाद परिवारवाद नहीं है। एक तीसरा जो बड़ा फैक्टर है, ये जो टिकटें दी गई हैं और ये नरेंद्र मोदी साहब आपको दिख रहे हैं, इसमें जो तीसरा बड़ा फैक्टर है वो तीसरा बड़ा फैक्टर ये बताया जा रहा है कि 2024 का 2024 का लोकसभा चुनाव, 2024 का लोकसभा चुनाव और उस चुनाव के लिए चुनावी माहौल एकदम से तैयार रहे। कुछ सांसदों को भी, जैसे कि यहां पर जो है छत्तीसगढ़ के अंदर एक सांसद को टिकट दिया गया है, तो कुछ सांसदों को भी, कुछ जो है वो सांसदों को टिकट दिया जाए और सांसदों को टिकट दे करके BJP जो है वो ये बताती, बताना चाहती है कि किसी न किसी तरीके से जो है वो ये देखना चाह रही, चेक करना चाह रही है कि अभी जो मौजूदा सांसद हैं उनमें कितना करंट बाकी है। अगर वो विधानसभा के अंदर अच्छा प्रदर्शन कर पाते हैं, विधानसभा निकाल पाते हैं, तो ज़ाहिर सी बात है फिर वो लोकसभा के चुनाव में भी जो है वो अपनी सीट निकाल पाएँगे। और अगर जो विधानसभा निकाल नहीं पाएगा तो फिर उसको जो है हटा दिया जाए, उसके जगह पर एक नई जो है वो उम्मीदवार वहाँ पर जो है वो कोई नया उम्मीदवार लेकर के आया जाए। तो 2024 का जो चुनाव है ये भी दिमाग में है BJP के कि इन विधानसभा चुनाव के बहाने जो है वो BJP करंट चेक करना चाह रही है कि 2024 के चुनाव में क्या होगा। अब देखिए यहाँ पर दो स्टेट की बात हो गई, हालाँकि वैसे पाँच राज्यों में चुनाव है, छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश, राजस्थान, मिजोरम और तेलंगाना। पाँच राज्यों में चुनाव है, लेकिन ज्यादा चर्चा जो है वो तीन राज्यों की होती है, छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश और राजस्थान की। तीन राज्यों की इसलिए होती है क्योंकि हिंदी भाषी जो है ये राज्य आप कह सकते हैं इनको। और दूसरा ये है कि एक जो माहौल बनाने वाली बात होती है वो यहीं से आती है। और तीसरी बात यह है कि इन तीन राज्यों के अंदर, इन तीन राज्यों में BJP वर्सेस कांग्रेस का सीधी टक्कर है, क्योंकि तेलंगाना के अंदर तो BJP कहीं तीन और तेरह में नहीं है, BJP तीसरी पोजीशन पर भी नहीं, खत्म सिंह पोजीशन पर है वहाँ पर, जो बिल्कुल खत्म होती है उस पोजीशन के अंदर BJP है, तो वहाँ पर तो BJP बात ही क्या करेगी। दूसरा, मिजोरम को लेकर के इसलिए बात नहीं करना चाहती क्योंकि फिर मणिपुर पर बात करनी पड़ेगी कि मिजोरम के लिए तो आप जो इतनी चर्चा कर रहे हो कि वहाँ पर चुनाव में जीतना है, ये करना है, वो करना है, लेकिन मिजोरम के बगल में मणिपुर जल रहा है, उस पर आप चुप्पी साध लेते हो। तो वो मिजोरम और तेलंगाना उस पर कोई बात नहीं करेगा, मीडिया भी बात नहीं करेगा। और बहुत संभावनाएँ हैं कि ये दोनों स्टेट तेलंगाना और मिजोरम कांग्रेस पार्टी जो है वो निकाल ले जाए। हालाँकि तेलंगाना के अंदर उसकी टक्कर रहेगी, लेकिन मिजोरम में मणिपुर का फैक्टर बड़ा काम करेगा और कांग्रेस के लिए पॉजिटिव हो सकता है। राजस्थान की कहानी मैं फिर कभी आराम से बताऊँगा आपको, क्योंकि राजस्थान में एक अलग तरह की राजनीति चल रही है, अशोक गहलोत की एक अलग राजनीति है, BJP की एक अलग राजनीति है, और उसके साथ साथ जो है वो वसुंधरा राजे की एक अलग राजनीति है। ये तीन वसुंधरा राजे को मैं BJP में नहीं गिन रहा हूँ, वसुंधरा राजे को मैं BJP से बाहर करके गिन रहा हूँ, क्योंकि BJP का एक अलग जो है वजूद है वहाँ पर और वसुंधरा का एक अलग वजूद है। अगर दोनों इकट्ठा होते हैं तो एक अलग राजनीति दिखेगी, दोनों अगर अलग-अलग होते हैं तो तीन तरह की राजनीति दिखेगी, तो वो कभी फिर बात करेंगे। लेकिन ये यहाँ पर दो स्टेट के अंदर BJP ने जो किया है वो साफ तौर पर जो है वो बता रहा है कि 2024 के चुनाव से पहले BJP किस कदर जो है वो घिरी हुई है। और नरेंद्र मोदी के चेहरे पर, नरेंद्र मोदी के नाम पर जो इतनी बातें होती थी, जितना जो है वो वोट मांगने की, माहौल बनाने की जो बातें होती थी, वो सब चीजें अब गुजरे जमाने की बात हो चुकी है, ये BJP मान चुकी है। और BJP को लग रहा है कि विधानसभा चुनाव का मतलब ये है कि जो स्थानीय छत्रप हैं उनको मजबूत करना पड़ेगा, उन्हीं से चुनाव लड़वाना पड़ेगा। लेकिन इसमें एक मैं चलते चलते आपको एक आखिरी बात और कहूँगा, फिर खत्म करते हैं।
अभी भी BJP जो है स्थानीय क्षत्रपों को टिकट देकर के मैदान में तो उतार रही है, लेकिन टिकटों के अंदर भी यह बताया जा रहा है कि चली जो है वो मोदी और शाह की है। जो ये यहां पर 40, ये उनतालीस और 21 जो सीटें यहां पर दी गई हैं, ये यहां पर 60 सीटों के अंदर भी क्षेत्रीय क्षत्रपों की नहीं चली है। शिवराज सिंह चौहान हो चाहे रमन सिंह हो, उनकी नहीं चली है, मोदी और अमित शाह की ही चली है। ये बात भी बताई जा रही है। जो टिकटों की जो घोषणा है, टिकट जो देख रहे हैं, जो उम्मीदवार उतारे गए हैं, उनके हिसाब से जो जानकारी निकल करके आ रही है वो ये बता रही है। तो बहरहाल इन सब के बावजूद क्या आपको लग रहा है कि BJP विधानसभा चुनाव को लेकर के गंभीर है? BJP उस अपने आप को उस कंडीशन में पहुंचाने की कोशिश कर रही है कि BJP जीत पाए? क्या आपको लग रहा है कि ये सब कुछ जो है करने से BJP को कुछ फायदा हो रहा है, या आपको लग रहा है कि नहीं, ये सारी चीजें अब जो है काम नहीं कर पाएंगी, लोगों का रुझान जो है BJP के खिलाफ है और BJP की अब की बार यहां पर दाल गलनी जो है वो मुश्किल है या नामुमकिन है या संभव है? नीचे कमेंट बॉक्स में अपनी राय जरूर बताइए। इस वीडियो को खूब शेयर कीजिए, लोगों तक पहुंचाइए और इसी तरह की तमाम खबरों के लिए online news india को सब्सक्राइब कीजिए। साथ में जो बेल आइकन है घंटी, उसको जरूर दबाइए ताकि जैसे ही कोई खबर अपलोड करें उसकी नोटिफिकेशन सीधे सबसे पहले आपको मिल सके। और अगर ये वीडियो फेसबुक पर देख रहे हैं तो फेसबुक पर हमारे पेज को लाइक कीजिए, फॉलो कीजिए और इस खबर को शेयर कीजिए। धन्यवाद।